नारायन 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 श्रीमद भागवत द्वितिय स्कंदह अथ दशमो ध्याय दशमा अध्याय भागवत के दश लक्षण शिशुक देवजी कहते हैं परिक्षित इस भागवत पुराण में सर्ग, विसर्ग, स्थान, होशन, उती, मनवंतर, इशानुकता, निरोध, मुक्ती और आश्रे इन दस विशेयों का वर्णन है इनमें जो दसमा आश्रे तत्व है उसी का ठीक ठीक निश्चे करने के लिए कहीं शृति से, कहीं तात्परिय से और कहीं दोनों के अनुकुल अनुभव से महत्माओं ने अन्य नव विशेयों का बड़ी सुगम रीति से वर्णन किया है इश्वर की प्रेरणा से गुणों में छोब होकर रुपांतर होने से जो आकाश आदी पंचभूत शब्द आदी तनमात्राएं इंद्रियां अहंकार और महत्त्व की उत्पत्ती होती है उसको सर्ग करते हैं उस विराठ पूरुष से उत्पन ब्रह्माजी के द्वारा जो विभिन्न चराचर सृष्टियों का निर्मान होता है उसका नाम है विसर्ग प्रतिपद नाश की ओर बढ़ने वाली सृष्टि को एक मर्यादा में इस्थिर रखने से भगवान विश्णू की जो श्रेष्ठता सिद्ध होती है उसका नाम इस्थान है अपने द्वारा सुरक्षित सृष्टि में भगतों के ऊपर उनकी जो कृपा होती है उसका नाम है वोशन मन्मंतरों के अधिपति जो भगवद भक्ति और प्रजापालन रूप शुद्ध धर्म का अनुष्ठान करते हैं उसे मन्मंतर कहते हैं जीवों की वे वासनाएं जो कर्म के द्वारा उन्हें बंधन में डाल देती है उती नाम से कही जाती है भगवान के विभिन अवतारों के और उनके प्रेमी भक्तों की विविद आख्यानों से युक्त गाथाएं इश कथा हैं जब भगवान योग निद्रा स्विकार करके शेयन करते हैं तब इस जीव का अपनी उपाधियों के साथ उनमें लीन हो जाना निरोध है अज्यान कल्पित कर्त्रित्व भोक्त्रित्व आदि अनात्म भाव का परित्याग करके अपने वास्तविक स्वरूप परमात्मा में इस्तित होना ही मुक्ती है परिक्षेत इस चराचर जगत की उत्पत्ति और प्रले जिस तत्व से प्रकाशित होते हैं वह परम ब्रह्म ही आश्रे है शास्त्रों में उसी को परमात्मा कहा गया है जो नेत्र आदी इंद्रियों का अभिमानी द्रश्टा जीव है वही इंद्रियों के अधिश्ठात्री देवता सूर्य आदी के रुप में भी है और जो नेत्र गोलक आदी से युक्त द्रश्य देव है वही उन दोनों को अलग-अलग करता है इन तीनों में यदि एक का भी अभाव हो जाए तो दूसरे दो की उपलब्दी नहीं हो सकती अतहु जो इन तीनों को जानता है वह परमात्माही सब का अधिश्ठान आश्रय अकत्व है उसका आश्रय वह स्वयम ही है दूसरा कोई नहीं जब पुर्वोक्त विराठ पुरुष म्रमांड को फोड़ कर निकला तब वह अपने रहने का इस्थान डूंडने लगा और इस्थान की इच्छा से उस शुद्ध संकल्प पुरुष ने अत्यंत पवित्र जल की सृष्टी की विराठ पुरुष रूप नर से उत्पन्न होने के कारण ही जल का नाम नार पड़ा और उस अपने उत्पन्न किये हुए नार में वह पुरुष एक हजार वर्षों तक रहा इसी से उसका नाम नारायन हुआ उन नारायन भगवान की कृपा से ही द्रव्य, कर्म, काल, स्वभाव और जीव अदे के सत्ता है उनके उपेक्षा कर देने पर और किसी का अस्तित्व नहीं रहता उन अज्विती भगवान नारायन ने योग निद्रा से जग कर अनेक होने की इच्छा की तब अपनी माया से उन्होंने अखिल प्रह्मंड के बीज स्वरूप अपने सुवर्ण मय वीर्य को तीन भागों में विभक्त कर दिया अधिदेव, अध्यात्म और अधिभूद परिक्षित विराट पुरुष का एक ही वीर्य तीन भागों में कैसे विभक्त हुआ, सो सुनो विराट पुरुष के हिलने डोलने पर उनके शरीर में रहने वाले आकाश से इंद्रियबल, मनोबल और शरीरबल की उत्पती हुई उनसे इन सब का राजा प्राण उत्पन हुआ जैसे सेवक अपने स्वामी राजा के पीछे पीछे चलते हैं वैसे ही सब के शरीरों में प्राण के प्रबल रहने पर ही सारी इंद्रियां प्रबल रहती हैं और जब वह सुस्त पड़ जाता है तब सारी इंद्रियां भी सुस्त हो जाती है जब प्राण जोर से आने जाने लगा तब विराट पुरुष को भूख प्यास का अनुबव हुआ खाने पिने की इच्छा करते ही सबसे पहले उनके शरीर में मुख प्रकट हुआ मुख से तालू और तालू से रसने इंद्रिय प्रकट हुई इसके बाद अनेकों प्रकार के रस पुत्पन्न हुए जिनें रसना ग्रहन करती है जब उनकी इच्छा बोलने की हुई तब वाग इंद्रिय उसके अधिश्ठात्री देवता अगनी और उनका विशय बोलना ये तीनों प्रकट हुए इसके बाद बहुत दिनों तक उस जल में ही वे रुके रहे श्वास के वेग से नासिका छिद्र प्रकट हो गए जब उन्हें सूंगने की इच्छा हुई तब उनकी नाक ग्रानेंद्रिय आकर बैठ गई और उसके देवता गंद को फैलाने वाले वायू देव प्रकट हुई पहले उनके शरीर में प्रकाश नहीं था फिर जब उन्हें अपने को और दूसरी वस्तुओं को देखने की इच्छा हुई तब नेत्रों के छिद्र उनका दिष्ठाता सूरिय और नेत्रेंद्रिय प्रकट हो गए इनी से रूप का ग्रहन होने लगा जब वेदरूप रिशी विराट पुर्ष को इस्तूतियों के द्वारा जगाने लगे तब उन्हें सुनने की इच्छा हुई उसी समय कान उनके अदिष्ठात्री देवता दिशाएं और श्रोत्रेंद्रिय प्रकट हुई इसी से शब्द सुनाई पड़ता है जब उन्होंने वस्तूओं की कोमलता, कठिनता, हलकापन, भारीपन, उश्नता और शीतलता आदि जानने चाहिए तब उनके शरीर में चर्म प्रकट हुआ पृत्वी मेंसे जैसे व्रक्षो निकल आते हैं उसी प्रकार उस चर्म में रोएं पैदा हुए और उसके भीतर बाहर रहने वाला वायू भी प्रकट हो गया इस पर्ष ग्रहन करने वाली त्वचा इंद्रिय भी साथ ही साथ शरीर में चारों और लिपट गई और उससे उन्हें इस पर्ष का अनुभव होने लगा जब उन्हें अनेकों प्रकार के कर्म करने की इच्छा हुई तब उनके हाथ उगाए उन हाथों में ग्रहन करने की शक्ति हस्ते इंद्रिय तथा उनके अधिदेवता इंद्र प्रकट हुई और दोनों के आश्रे से होने वाला ग्रहन रूप कर्म भी प्रकट हो गया जब उन्हें अभिष्ठ इस्थान पर जाने की इच्छा हुई तब उनके शरीर में पैर उगाए चर्णों के साथ ही चर्ण इंद्रिय के अधिश्ठा था रूप में वहाँ स्वयम यज्य पुरुष्ठ भगवान विष्णु इस्थित हो गए और उन्हें में चलना रूप कर्म प्रकट हुआ मनुश्य इसी चर्णेंद्रिय से चलकर यज्य सामगरी एकत्र करते हैं संतान रती और स्वर्गभोग की कामना होने पर विराठ पुरुष के शरीर में लिंग के गुद्पत्ती हुई उसमें उपस्थेंद्रिय और प्रजापती देवता तथा इन दोनों के आश्रे रहने वाले काम सुख का आदिरभाव हुआ जब उन्हें मलत्याग के इच्छा हुई तब गुदा द्वार प्रकट हुआ तथ पश्चात मन में उसमें पायु इंद्रिय और मित्र देवता उत्पन्न हुए इनी दोनों के द्वारा ये मलत्याग के क्रिया संपन्न होती है अपान मार्द द्वारा एक शरीर से दूसरे शरीर में जाने की इच्छा होने पर ना भी द्वार प्रकट हुआ उससे अपान और मित्यु देवता प्रकट हुए इन दोनों के आश्रे से ही प्रान और अपान का विछोह यानि मृत्यु होती है जब विराट पुरुष को अन जलक ग्रहन करने की इच्छा हुई तब कोख आंतें और नाडियां उत्पन्न हुई साथ ही कुक्षी के देवता समुद्र, नाडियों के देवता नदियां एवं तुष्टी और कुष्टी ये दोनों उनके आश्रेत विशय उत्पन्न हुए जब उन्होंने अपनी माया पर विचार करना चाहा तब हरदय की उत्पत्य हुई उससे मन रूप इंद्रिय और मन से उसका देवता चंद्रमा तथा विशय, कामना और संकल्प प्रकट हुई विराट पुरुष के शरीर में पृत्वी, जल और तेज से साथ धातु में प्रकट हुई त्वचा, चर्म, मांस, रुधेर, मेद, मज्या और अस्थी इसी प्रकार आकाश, जल और वायू से प्राणों की उत्पत्ति हुई श्रोत्र आदी सब इंद्रियां शब्द आदी विशयों को ग्रहन करने वाली हैं वे विशय अहंकार से उत्पन्न हुए हैं मन सब विकारों का उत्पत्ति स्थान है और बुद्धी समस्त पदार्थों का बोध कराने वाली है मैंने भगवान के इस इस्थूल रूप का वर्णन तुमें सुनाया है यह बाहर की और से पृत्वी, जल, तेज, वायू, आकाश, एहंकार, महतत्व और प्रकृति इन आठ आवरणों से घिरा हुआ है इससे परे भगवान का अत्यंत सूक्ष्म रूप है वह अव्यक्त, निर्विशेश, आदि, मध्य और अंत से रहित एवं निध्य है वानी और मन की वहां तक पहुँच नहीं है मैंने तुम्हें भगवान के इस्थूल और सूक्ष्म व्यक्त और अव्यक्त जिन दो रूपों का वर्णन सुनाया है ये दोनों ही भगवान की माया के द्वारा रचित है इसलिए विद्वान पुर्ष इन दोनों को ही स्विकार नहीं करते वास्तव में भगवान निश्क्रिय हैं अपनी शक्ती से ही वे सक्रिय बनते हैं फिर तो वे ब्रहमा का या विराट रूप धारन करके वाच्य और वाचक शब्द और उसके अर्थ के रूप में प्रकट होते हैं और अनेकों नाम, रूप तथा क्रियाएं स्विकार करते हैं परिक्षित, प्रजापति, मनु, देवता, रिशी, पितर, सिद्ध, चारण, गंधर्व, विद्याधर, असुर, यक्ष, किन्नर, अपसराएं, नाग, सर्प, किम्पुरुष, उरग, मात्रिकाएं, राक्षस, पिशाच, प्रेत, भूत, विनायक, कूश्मांड, उन्माद वेताल, यातुधान, गुरह, पक्षी, मृग, पशू, व्रक्ष, परवत, सरीस्रिप, इत्यादियादियादियाद का जितने भी संसार में नाम रूप हैं, सब भगवान के ही हैं, कुलिय बक्तवत्सलबगवान की जये संसार में चर और अचर भेद से दो प्रकार के तथा जरायुर, अंडज, स्वेदज और उद्विज भेद से चार प्रकार के जितने भी जल चर थल चर तथा आकाश चारी प्राणी हैं सब के सब शुब अशुब और मिश्रित करमों के तदन रूप फल हैं सत्व की प्रधानता से वेवता, रजोगुन की प्रधानता से मनुश्य और तमोगुन की प्रधानता से नारकीय योनियां मिलती हैं इन गुणों में भी जब एक गुण दूसरे दो गुणों से अभिभूत हो जाता है तब प्रत्येक गती के तीन तीन भेद और हो जाते हैं वे भगवान जगत के धारण पोशन के लिए धर्म मय विष्णू रूप स्विकार करके देवता, मनुश्य और पशु, पक्षी आदी रूपों में अवतार लेते हैं तथा विष्व का पालन पोशन करते हैं प्रलय का समय आने पर वेई भगवान अपने बनाये हुए इस विष्व को कालागनी स्वरूप रूद्र का रूप ग्रहन करके अपने में वैसे ही लीन कर लेते हैं जैसे वायो मेग माला को परिक्षित महात्माओं ने अचिंतियश्वर्य भगवान का इसी प्रकार वर्ण किया है परंतु तत्व ज्यानी पूर्शों को केवल इस स्रिष्टी पालन और प्रलय करने वाले रूप में ही उनका दर्शन नहीं करना चाहिए क्योंकि वे तो इससे परे भी हैं स्रिष्टी की रचना आदी कर्मों का निरूपन करके पूर्ण परमात्मा से कर्म या कर्तापन का संबंद नहीं जोड़ा गया है वे तो माया से आरोपित होने के कारण कर्चित्व का निशेद करने के लिए है यह मैंने ब्रह्मा जी के महा कल्प का अवांतर कल्पों के साथ वरण किया है सब कल्पों में स्रिष्टी क्रम एक साही है अंतर है तो केवल इतना ही कि महा कल्प के प्रारंब में प्रकृती से क्रमशव महत्तत्वादी की उत्पत्ती होती है और कल्पों के प्रारंब में प्राकृत स्रिष्टी तो जियोंकितियों रहती ही है चराचर प्राणियों की वैकृत स्रिष्टी नवीन रूप से होती है परिक्षित काल का परिमान, कल्प और उसके अंतरगत मनवंतरों का वर्णन आगे चल कर करेंगे अब तुम पाद्म कल्प का वर्णन सावधान होकर सुनू शौन जी ने पूछा सूत जी आपने हम लोगों से कहा था कि भगवान के परमभक्त विदुर जी ने अपने अति दुस्त्यज कुटुम्बियों को भी छोड़ कर प्रत्वी के विभिन तीर्थों में विचरण किया था उस यात्रा में मैट्रेई रिशी के साथ अध्यात्म के संबंद में उनकी बाच्चित कहा हुई तदा मैट्रेई जी ने उनके प्रश्न करने पर किस तत्व का उपदेश किया सूत जी आपका सुभाव बड़ा सोमिया है आप विदुर जी का वह चरित्र हमें सुनाईए उन्होंने अपने भाई बंदूओं को क्यों जोड़ा और फिर उनके पास क्यों लोट आए सूत जी ने कहा सौनक आदे दिशियो राजा परिशित ने भी यही बाद पूछी थी उनके प्रश्णों के उत्तर में श्रिशुकदेव जी महराज ने जो कुछ कहा था वही मैं आप लोगों से कहता हूँ सावदानों कर सुनिये नारैन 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 नारैन